Hey guys, I hope you all are doing good. ये वाला Eye Makeup आज हम क्रिएट करने वाले हैं जो कि काफ़ी खूबसूरत लगेगी अगर आप ब्राइडल के ऊपर ट्राई करो। अदरवाइज आप इसको नाइट पार्टी में भी कैरी कर सकते हो, बहुत प्यारी लगती है और बहुत इजीली आप इसको क्रिएट कर सकते हो। अगर आप मैट लुक में रखते हो ना, सिमर अप्लाई नहीं करते हो जो मैंने ग्लिटर अप्लाई किया है, तो आप इसको डे टाइम में इजीली कैरी कर सकते हो पार्टीज़ में। और अगर आपने सिमर या ग्लिटर अप्लाई कर लिया है देन ये नाइट टाइम makeup लुक के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। यहाँ मैंने ये ब्राउन टोन पिक किया है, जैसा कि आपने देखा कि मैंने मॉर्फी का पैलेट यूज किया है और ये ऑरेंज अंडरटोन वाली जो ब्राउन कलर होती है उसको मैंने अपनी क्रीज लाइन में आ, मैंने अप्लाई किया है। क्रीज लाइन के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ ट्रांजिशन के लिए और उसको मैं सर्कुलर मोशन में अच्छे से ब्लेंड करती जाऊँगी स्लोली, ताकि कोई भी पैचेस नज़र ना आए। और धीरे धीरे मैं इसको बिल्डअप कर रही हूँ, एक साथ कलर नहीं लेना है, अदरवाइज़ फॉल आउट बहुत ज़्यादा होंगी। देन मैंने यहाँ पे brown sorry maroon colour pick किया है और इसको मैं इस तरीके से वी शेप में अप्लाई करती जाऊंगी, जिससे कि एक डेप्थ क्रिएट हो जाएगी और आईज भी हमारी थोड़ी ओपन लगेगी, बड़ी लगेगी। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। धीरे धीरे आप देखो मैं पिक कर रही हूँ, एक साथ मैं कोई भी कलर नहीं लेती हूँ बहुत ज़्यादा, आपको थोड़ी थोड़ी सी क्वांटिटी लेना है और बिल्डअप करती जानी है। तो ये काफ़ी खूबसूरत लगती है। देखिए मैंने यहाँ पे डीप कलर अप्लाई करना स्टार्ट कर दिया है और इसको मैं ब्लेंड कर रही हूँ। देन मैंने ये ब्लैक कलर पिक किया है। अगर आप बिगिनर्स हो ना तो ब्लैक बिल्कुल भी मत लीजिएगा, आप ब्राउन लीजिएगा, अदरवाइज़ आपकी जो है ना मैस क्रिएट हो जाएगी बिल्कुल I look में। तो यहाँ मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ, ज़्यादा बाहर की तरफ आपको नहीं जाना है, भी में ही, आउटर भी में ही मैं अप्लाई कर रही हूँ, ना कि ज़्यादा इनर कॉर्नर में के साइड जा रही हूँ या ना कि मैं बाहर के साइड में जा रही हूँ। देन मैंने फिर अगेन से वही मरून कलर पिक किया और ब्लैक के ऊपर मैं टॉप कर लिया, ताकि बिल्कुल ब्लेंडेड सा लगे, ऐसा ना लगे कि मैंने ब्लैक अप्लाई किया है। और ये निका के की पैलेट्स है, मैंने ये सिमर सेट पिक किया है जो कि काफ़ी खूबसूरत सी एक ब्रॉन्ज अंडरटोन वाली गोल्ड कलर है। काफ़ी लहंगाज या फिर आपने देखा होगा जो भी आपकी वॉक होती है ना ड्रेसेस में, ज़्यादातर इसी कलर में होती है। तो ये इंडियन आउटफिट में बहुत खूबसूरत लगेगी और बहुत अच्छी लगती है, हर इंडियन आउटफिट के साथ चली जाती है। तो इस तरीके से मैं इसको अप्लाई कर रही हूँ। देन मैंने यहाँ पे ग्लिटर पिक किया है और इसको मैं अप्लाई करती हुए जा रही हूँ। यहाँ मैं फिंगर से ही अप्लाई कर रही हूँ ग्लिटर, आप चाहो तो ब्रश यूज कर सकते हो। टी एस कॉस्मेटिक की ग्लिटर मैंने लिया है, फिंगर से बहुत अच्छे से स्टिक हो जाती है, ग्लू की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और ये मैंने ये पिक किया है डीप ब्राउन सेड और इसको जस्ट ब्लेंड करते जा रही हूँ एजेस को। देन लोअर लेस लाइन में मैंने ब्लैक अप्लाई किया है, उसके बाद उसको मैंने ब्राउन के साथ में अच्छे से ब्लेंड कर लिया है।
तो इस तरीके से कुछ लुक आ गई ब्लेंड करने के बाद में, बट ये अभी कंप्लीट नहीं हुई है इसलिए ऐसा लग रही है। देन मैंने यहाँ पे ब्राउज़ को फिल किया है उसी आई आई पैलेट जो मैंने दिखाया था मॉर्फे की, उसी से ही किया है मैंने। आप चाहो तो आईब्रो पैलेट भी यूज कर सकते हो। तो इस तरीके से आपको फिल कर लेनी है। देन मैं यहाँ पे लाइनर की तरह अप्लाई कर रही हूँ, बट ये लाइनर नहीं है, ये ग्लू है जो कि लेसेस को स्टिक करने में हेल्प करती है। आप इस तरीके से भी अप्लाई कर सकते हो अपनी ग्लू को, और जस्ट ये थोड़ी सी टैकी हो जाएगी, थोड़ी सी ड्राई हो जाएगी। और अब मैं यूज करूँगी यहाँ लेसेस। अच्छे से आपको स्टिक करनी है इनर और आउटर कॉर्नर को अच्छे से आप जो है प्रेस कर लीजिए, या तो आप किसी ब्रश के हेल्प से भी प्रेस कर सकते हो, क्योंकि इधर से ही ज़्यादातर प्रॉब्लम होती है जब भी आप अप्लाई करते हो। लोअर लैश लाइन के पास में मैंने यहाँ पे अप्लाई किया है सीमर ग्लिटर, तो ये काफ़ी प्यारी लगती है, बहुत ग्लैम इफेक्ट देती है, नाइट पार्टी में बहुत अच्छी लगती है। तो इस तरीके से मैंने ग्लिटर अप्लाई कर लिया है लोअर लैश लाइन में। देन हाईलाइट कर रही हूँ अपने ब्राउ बोन्स को, इनर कॉर्नर को, और लास्टली मैं यहाँ पे मस्करा अप्लाई कर लूँगी। ये लुक कंप्लीट हो जाएगी, मस्करा को स्किप नहीं कीजिएगा। तो ये लुक यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।